Hi guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं नितेश। गाइस, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आजकल एक बहुत ही फ्रीक्वेंट नोटिस देखने को मिल रहा है और वो नोटिस है section 148A का नोटिस। अब ये जो नोटिस होता है, अगर आपने पास्ट में कोई ट्रांजैक्शंस वगैरह करी होती हैं, जैसे कि आपने पास्ट में कोई लैंड सेल करी या फिर कोई आपके पास्ट में हैवी ट्रांजैक्शंस थे, उसके अगेंस्ट में आपने कोई Return फाइल नहीं की, तो डिपार्टमेंट बेसिकली ये मानता है कि आपकी जो इनकम है वो एस्केप हो गई है। इस तरीके का नोटिस पिछले एक साल के अंदर अंदर बहुत सारे नोटिस इशू करे गए हैं। तो ये 148A का नोटिस क्या होता है, नोटिस आने के बाद अगला स्टेप क्या लेना होता है, क्या आप नोटिस आने के बाद भी अपनी Return फाइल कर सकते हैं, और इसमें आप एट लास्ट अगर आपका असेसमेंट order वगैरह पास हो जाता है तो उसके बाद आप Appeal वगैरह में क्या जा सकते हैं, क्या कुछ प्रोसेस होने वाला है, स्टेप बाय स्टेप हर एक एलिमेंट को मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब नोटिस के बारे में समझाने के लिए सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पे और मैं आपको पहले एक नोटिस का फॉर्मेट दिखाता हूँ, उसके बाद हम इसमें डिस्कस करेंगे कि इसके बाद अगला स्टेप क्या होता है। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो यहाँ पे गाइज हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। अब ये जो नोटिस है ये आपका सबसे पहला नोटिस है section 148A का नोटिस। अब बेसिकली इस नोटिस में ये सबसे पहला नोटिस है जिसमें आपको ये बताया जाता है कि आपकी कौन सी इनकम डिटेल्स हैं जो आपसे मिस हो गई है Return में फाइल करना और जिसके बेसिस पे इन्होंने आपको एक show cause notice दिया हुआ है। बेसिकली ये 148 का 8A का जो नोटिस होता है ये आपका एक show cause notice होता है। अब यहाँ पे ये होता है आपका असेसमेंट ईयर जिस साल के लिए इशू किया गया है, ये होता है आपका इशू करने का डेट, यानी कि नोटिस जिस दिन इशू हुआ है उसकी डेट होती है, और इसी नोटिस में आपको टाइम दिया गया होता है कि आपको इस नोटिस का रिप्लाई कब तक करना है। जैसे इस पर्टिकुलर नोटिस के केस में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 19/3/2022 यानी कि ये 12 मार्च को इशू किया गया है और ये 19 मार्च तक का इसका टाइम दिया गया, यानी कि टोटल आपको यहाँ पे 7 दिन का टाइम दिया गया है इस 148A के नोटिस के अगेंस्ट अपना रिप्लाई सबमिट करने के लिए। अगर आप इसकी वर्डिंग्स को पढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका show cause notice है। यहाँ पे आपको क्लियरली बताया गया है कि you are required to show cause as to why in order in view of the details contained in annexure A, जो कि नीचे दिया हुआ है, a notice under section 148 of the income tax act should not be issued. ये आपसे बेसिकली पूछ रहे हैं कि आपको आ, किन कारणों की वजह से आपको नोटिस नहीं इशू किया जाना चाहिए, यानी डिपार्टमेंट को लगता है कि आपकी इनकम एस्केप हुई है। अब आपको यहाँ पे एक show cause notice दिया गया है जिसके अगेंस्ट में आपको अपना रिप्लाई सबमिट करना होता है। अब ये है इसका ब्रीफिंग, ये सबसे पहला नोटिस है 148A का। अब इसका एनेक्सर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको ये इनकम की डिटेल्स बताते हैं कि आपकी कौन सी इनकम है जो कि डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मिस हो गई है और जिसके Return आपको देना है। यहाँ पे ये पूरी इंफॉर्मेशन आपको अवेलेबल कराएंगे और जिसमें ये बताते हैं कि इन इनकम के बेसिस पे आपको यहाँ पे नोटिस इशू किया जा रहा है। अब ये जो भी यहाँ पे इनकम डिटेल्स आपकी दिखाई जाती है, इसके बेसिस पे अगर आपकी जो भी रिप्लाई आपको क्रिएट करना होता है वो आपको बनाना पड़ेगा और साथ ही साथ यहाँ पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स वगैरह अटैच करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे अगर आपकी इंफॉर्मेशन जो भी है आपके पास वो सब कुछ आपके पास अवेलेबल होना चाहिए और अपने रिप्लाई में जो भी आप show cause notice का रिप्लाई बनाएंगे उस रिप्लाई में आपको ये सब कुछ इंफॉर्मेशन देनी होती है और साथ ही साथ आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देनी होती है। अब ये आपका नोटिस आप पोर्टल पे कहाँ चेक कर सकते हैं, अब आपको मैं ये भी दिखा देता हूँ। पोर्टल पे चेक करने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पे पोर्टल पे आके लॉगिन कर लेंगे और लॉगिन करने के बाद आप देखेंगे पेंडिंग एक्शन टैब के अंदर यहाँ पे आपको ई प्रोसीडिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। इसमें आप आएंगे, जो भी नोटिस आपको इश्यू हुए होते हैं तो वो आपको यहाँ पे ही स्क्रीन पे दिखना शुरू हो जाएंगे। तो ये जो नोटिस के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं ये एक पुराना नोटिस है। तो यहाँ पे जो भी नोटिस आपके सेटल डाउन हो चुके होते हैं या फिर जिनके अगेंस्ट में असेसमेंट order पास हो चुका होता है तो यहाँ पे आपको सेकंड टैब में दिखेगा फॉर your information. अब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये सबसे पहला नोटिस है 148A का इशू किया गया है। आपके केस में अगर नोटिस आपका अभी-अभी आया होता है तो वो आपको फॉर your action वाले टैब में ही दिख जाएगा। अब नोटिस के अंदर आप यहाँ पे नोटिस का जो रिप्लाई होता है वो आपको यहाँ पे इनिशियली आपको यहीं पे दिखेगा, सबमिट रिप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, जिसके बाद आप अपना डिटेल में रिप्लाई लिख सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स अटैच कर सकते हैं एंड उसके बाद आपका रिप्लाई सबमिट हो जाता है। अब 148A के रिप्लाई को सबमिट करने के बाद यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट दो तरीके से केस को हैंडल करता है। पहला ऑप्शन होता है या तो वो आपके रिप्लाई को सेटिस्फैक्ट्री मान लेता है और उसके बाद जैसे ही आप रिप्लाई सबमिट करते हैं तो आपके रिप्लाई के बेसिस पे आपका केस सेटल डाउन होता है और आपका नोटिस ड्रॉप कर दिया जाता है। या तो ये किया जाता है और सेकंड आपको आपका जो नोटिस का रिप्लाई होता है उसको अनसेटिस्फैक्ट्री मान करके आपको एक नया नोटिस दिया जाता है section 148 का। प्रैक्टिकली 99% ऑफ the cases में आपका जो रिप्लाई होता है उसमें उसके बेसिस पे आपका नोटिस ड्रॉप नहीं किया जाता, बल्कि आपको एक नया order दिया जाता है। आ, पहले तो order पास किया जाता है 148A का, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है और इसमें रीजनिंग बताई जाती है कि आपका जो आ, जो आपने रिप्लाई सबमिट किया गया है वो उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स कम हैं, वो अनसेटिस्फैक्ट्री है और इसके बाद वो आपको एक फाइनल नोटिस देते हैं अंडर section 148, जो कि कुछ इस तरीके से दिखता है। अब ये section 148 का जो नोटिस होता है, इसके अगेंस्ट में आपको अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने का ऑप्शन मिलता है। यानी कि अगर मैं इसको समराइज करूं तो सबसे पहले आप 148A का आपको नोटिस आया, जिसके अगेंस्ट में आप रिप्लाई सबमिट करते हैं। रिप्लाई सबमिट करने के बाद या तो रिप्लाई को एक्सेप्ट कर लिया जाता है और आपका नोटिस ड्रॉप कर दिया जाता है, जो कि प्रैक्टिकली नहीं होता, या फिर सेकेंड ऑप्शन ये होता है कि आपका जो रिप्लाई होता है उसको अनसेटिस्फैक्ट्री माना जाता है और उसके बाद आपको एक नया नोटिस दिया जाता है section 148 का। 148 के नोटिस में आपको रिटर्न सबमिट करने का ऑप्शन मिलता है। लेकिन ये जो 148 का नोटिस होता है, section 148 का नोटिस इशू करने के पहले आपको एक ऑर्डर दिया जाता है अंडर section 148A, यानी कि जो आपका ओरिजिनल show cause notice, सबसे पहला नोटिस आया था, उसके नोटिस के अगेंस्ट में एक ऑर्डर बनाया जाता है और इस ऑर्डर में बेसिकली आपको बताया जाता है कि आपकी जो भी इंफॉर्मेशन थी, आ, जो भी आपने रिप्लाई सबमिट किया गया है, उन सबको कंसिडर करने के बाद डिपार्टमेंट इस नतीजे पे पहुंचा है कि आपका आ, ये जो इंफॉर्मेशन है आ, वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं हो पा रही है और इसके लिए आपको अब 148 इशू किया जाएगा, जिसके अगेंस्ट में आपको अपनी रिटर्न सबमिट करनी होती है। तो यहाँ पे अब इस ऑर्डर के बाद नोटिस आया आपको 148 का। इस नोटिस के अगेंस्ट में अब आपको अपनी रिटर्न फाइल करने का ऑप्शन मिलता है और ये आपको 30 दिनों का टाइम देते हैं जनरली। अब यहाँ पे आपको 148 की रिटर्न कैसे सबमिट करनी है, इसको भी मैं आपको अभी पोर्टल पे चल के आपको दिखाता हूँ। 148 के नोटिस के अगेंस्ट में आपको अपनी रिटर्न फाइल करने के लिए वापस से आना है आपकी इनकम टैक्स पोर्टल पे। यहाँ पे आप लॉगिन करने के बाद आएंगे पेंडिंग एक्शन के अंदर, यहाँ पे ई प्रोसीडिंग में आना है आपको। ई प्रोसीडिंग में आने के बाद जो भी आपका नोटिस वगैरह इशू होता है वो आपको, जैसा मैंने अभी बताया कि आपको ई प्रोसीडिंग वाले टैब में पहले ही दिख जाएगा। तो आपका जो 148 का नोटिस होता है ये आपको assessment proceeding under section 147 के अंदर दिखेगा। यहाँ पे आप जैसे ही व्यू नोटिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नोटिस जो आपका 148 का होता है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। और 148 के नोटिस के अगेंस्ट में आप जब रिटर्न फाइल करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे आपको जो ये सबमिट रिस्पॉन्स का बटन दिख रहा होगा, इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपको file income tax return functionality पे लेके जाएगा। यानी कि आप यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करके आप section 148 के लिए अपनी इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कर लूँगा प्रोसीड पे क्लिक। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब यहाँ पे आपकी किस साल की ये डिटेल्स हैं ये ऊपर दिया होता है। यहाँ पे आपको बताना है, इसको नो करना है, सेलेक्ट आईटीआर टाइप आपको चूज करना है। जो भी आईटीआर टाइप आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। लेट्स से हम आईटीआर 4 यहाँ पे फाइल कर रहे हैं तो यहाँ पे हम इसको कंटिन्यू करेंगे।
इसके बाद यहाँ पे जैसा हम नॉर्मल अपनी Return वगैरह फाइल करते हैं उसी तरीके से यहाँ पे आपको अपनी जेसन फाइल या एक्सएमएल फाइल अपलोड करने का यहाँ पे ऑप्शन देगा। अपलोड करने के बाद यहाँ पे हम प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे क्लिक करके इसको वेरीफाई करेंगे और उसके बाद आपकी Return ये section 148 वाली सबमिट हो जाएगी। 148 की जब आप Return सबमिट कर देंगे तो ये Return की डिटेल भी आप अपने ई फाइल के अंदर व्यू फाइल Return में जा करके इसको चेक कर सकते हैं। देखिए, जब आपकी 148 की Return फाइल हो जाती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Return फाइल जो in response to notice under section 148 है, ये यहाँ पे आपका आ चुका होता है और यहाँ पे आपकी Return सक्सेसफुली फाइल हो चुकी है। अब आपकी Return filing section 148 में करने के बाद वापस से ये डिटेल्स जाती हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के बाद। अब यहाँ पे डिपार्टमेंट आपकी Return में दी गई इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आपका यहाँ पे असेसमेंट order बनाती है, यानी कि जो Assessing Officer होता है वो आपकी Return में दी गई इंफॉर्मेशन को या तो सही मानेगा या फिर उसमें कुछ और एडिशन या रिडक्शन करेगा। उसके बाद वो आपका फाइनल एक असेसमेंट order बनाएगा जिसमें वो आपकी फाइनल टैक्स लायबिलिटी को असेस करके आपको एक फाइनल डिमांड order भेजेगा। अब ये आपका असेसमेंट order किस तरीके का दिखता है, यानी कि 148 की Return फाइल करने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो कैसा होता है, अब मैं आपको ये दिखाता हूँ। जब आप 148 की Return फाइल कर देते हैं उसके बाद Assessing Officer आपको कुछ इस तरीके का एक कंप्यूटेशन शीट देता है। इस कंप्यूटेशन शीट के साथ में आपको पा, आपके पास एक असेसमेंट order आता है जिसमें आपकी अगर डिमांड लायबिलिटी बन रही होती है, कुछ टैक्स निकल के आ रहा होता है Assessing Officer के अकॉर्डिंग, तो उसका एक आपको डिमांड order भी भेजा जाता है। तो यहाँ पे आपकी ये जो कंप्यूटेशन शीट होती है ये डिपार्टमेंट की तरफ से आती है। अब इसमें आप जो कुछ भी इंफॉर्मेशन वगैरह सबमिट करते हैं उसके अकॉर्डिंग Assessing Officer इन इंफॉर्मेशन को प्रिपेयर करता है और ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देने के बाद यहाँ पे नीचे आप स्क्रॉल करते चले आएंगे तो देखेंगे कि आपकी आ, जो टोटल टैक्स पेबल अमाउंट है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे इस असेसी के केस में यहाँ पे इनकी जो amount payable after considering all the details, whatever details were mentioned in the 148 section, ये आपका दो लाख अस्सी हजार रुपए का यहाँ पे इनका नेट टैक्स लायबिलिटी बना के दी हुई है इस असेसमेंट order के अंडर। अब यहाँ पे आपका जो AO है इन्होंने यहाँ पे असेसमेंट order बना दिया। अब ये असेसमेंट order के अकॉर्डिंग अगर आपको ये लगता है कि ये इंफॉर्मेशन जो इस कंप्यूटेशन शीट में दी गई है वो परफेक्टली ओके है, तो सिंपली आप इस टैक्स का पेमेंट कर सकते हैं। और अदरवाइज अगर आपको ये लगता है कि इंफॉर्मेशन करेक्ट नहीं है, यहाँ पे आपका टैक्स ज़्यादा बना दिया गया है और इस चीज़ को चैलेंज करने के लिए आपके पास सॉलिड एविडेंस है, तो इस केस में आप यहाँ पे अब Appeal फाइल कर सकते हैं commissioner of income tax appeal को। अब दोनों ही केस, यानी कि अगर आप टैक्स पेमेंट करना है तो कैसे कर सकते हैं और अगर आप Appeal फाइल करना चाहते हैं तो उसको कैसे कर सकते हैं, अब मैं आपको क्विकली ये भी दिखा देता हूँ। तो इसके लिए अब वापस से चलेंगे इनकम टैक्स पोर्टल पे। इनकम टैक्स पोर्टल पे आने के बाद पहले हम बात करते हैं कि अगर आपको जो टैक्स लायबिलिटी आपकी निकल के आई है, अगर आपको उसका पेमेंट करना होता है तो वो कैसे करते हैं। पेमेंट करने के लिए आपको आना है वापस से पेंडिंग एक्शन टैब में और यहाँ पे आप रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड वाले टैब में जाएंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे जो भी आपकी डिमांड वगैरह बन के आ रखी होती है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगी। हमारे केस में हमारी जो टैक्स लायबिलिटी जो हमारे असेसमेंट order में आया था वो दो लाख अस्सी हजार सात सौ इकहत्तर रुपए का था। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी नेट टैक्स लायबिलिटी निकली थी two lakh eighty thousand seven seventy one rupees और सेम यहाँ पे हमारे को डिमांड order हमारे पोर्टल पे प्रोफाइल में अपडेट कर दी गई है two lakh eighty thousand seven seventy rupees rounding off करने के बाद। तो अगर आप इस डिमांड को, इस टैक्स लायबिलिटी को करेक्ट मानते हैं तो उस केस में आप यहाँ पे सिंपली पे नाउ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आप पे नाउ पे क्लिक करके सिंपली इस चीज़ को पेमेंट करके आप इस टैक्स लायबिलिटी को सेटल कर सकते हैं। जैसे ही आपका यहाँ पे टैक्स पेमेंट वगैरह होगा, आपकी ये जो असेसमेंट order पास किया गया उसमें ये टैक्स अमाउंट अपडेट हो जाएगा, जिसके बाद आपका ये 147 का जो असेसमेंट था वो कंप्लीट मान लिया जाएगा और आपका केस क्लोज कर दिया जाएगा। ये तो रही बात, अगर आपका ये जो अमाउंट है इसमें वो अगर आपके अकॉर्डिंग सही है तो आप इस तरीके से पेमेंट करके अपने इस केस को क्लोज कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट बात की कि अगर आपका ये जो असेसमेंट order बनाया गया है, ये असेसमेंट order अगर आपके अकॉर्डिंग करेक्ट नहीं है, यानी कि आपकी टैक्स लायबिलिटी यहाँ पे दो लाख अस्सी हजार रुपए से कम होनी चाहिए, आप समझते हैं कि आपकी टैक्स लायबिलिटी इतनी ठीक नहीं है, तो उस केस में आपके पास Appeal करने का भी ऑप्शन होता है। Appeal करने के लिए आप वापस से आएंगे, अ, पेंडिंग एक्शन के टैब में और वापस से जाएंगे आप ई प्रोसीडिंग के अंदर। ई प्रोसीडिंग के अंदर आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपको जाना है फॉर योर इन्फॉर्मेशन वाले टैब में और यहाँ पे आप देखेंगे आपकी जो असेसमेंट प्रोसीडिंग है अंडर section 147, यहाँ पे आपको दिखेगा फाइल Appeal करने का ऑप्शन, यानी कि यहाँ पे जैसे ही आप फाइल Appeal पे क्लिक करेंगे तो आपका जो commissioner of income tax के पास आप Appeal सबमिट कर सकते हैं अगेंस्ट दिस असेसमेंट order. अब यहाँ पे आपके पास सॉलिड एविडेंस होने चाहिए कि आपका किस तरीके से आपको ये लगता है कि आपका ये, आ, जो लाइबिलिटी है वो two lakh eighty thousand rupees नहीं है, कुछ कम है, और उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पे कई सारे पेपर वर्क वगैरह कंप्लीट करने होते हैं। आपको कुछ इस तरीके का फॉर्म मिलेगा, फॉर्म नंबर 35, जो कि ऑनलाइन ही आपको सबमिट करना होता है। ये Appeal जाएगी commissioner of income tax appeals के पास। अब यहाँ पे आप अपना असेसमेंट ईयर वगैरह सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप इसे कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे।
और यहाँ पे आपको अब ये पूरा प्रोसेस आपको बताना होता है कि आप Appeal जो फाइल कर रहे हैं उसमें डिन नंबर वगैरह डिटेल्स वगैरह देनी होती है। तो इस तरीके से आप ये सारा कुछ प्रोसेस करके यहाँ पे आप अपनी Appeal फाइल करते हैं। अब Appeal फाइल करने के बाद अगला स्टेप ये होता है कि आपको commissioner of income tax appeals की तरफ से आपके जो आपने सबमिशन वगैरह दिया है उसके बेसिस पे या तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी रिड्यूस कर दी जाएगी जितना आप कह रहे हैं, या फिर तो आपकी जो, आपका अगर सबमिशन करेक्ट नहीं है तो जो Assessing Officer ने आपकी टैक्स लाइबिलिटी निकाल रखी है उसको अफर्म कर दिया जाएगा, उसकी यानी कि उसको करेक्ट मान लिया जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपका, आप यहाँ पे जो कमिश्नर को Appeal करते हैं उसमें आप अगर हार जाते हैं तो उसके बाद आपको फर्दर Appeal करने का प्रोसेस होता है, या फिर आप इसको पे करके सेटल डाउन कर सकते हैं। तो उसका प्रोसेस अब हम फिर किसी अगली वीडियो में समझेंगे, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग हमने यहाँ पे काफ़ी कुछ ये समझ लिया है कि किस तरीके से आपका नोटिस आता है, नोटिस आने के बाद आपका, आप किस तरीके से उसमें Return फाइल कर सकते हैं, Return फाइल करने के बाद अगर आपका टैक्स जो निकल के आया हुआ है उससे आप अग्री करते हैं तो आप उसको पे कैसे कर सकते हैं, अग्री नहीं करते हैं तो आप Appeal कैसे फाइल कर सकते हैं। ये सारा कुछ प्रोसेस इस वीडियो में मैंने कवर करने की कोशिश की है। तो आपको एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा कि किस तरीके से आप यहाँ पे Return, अगर आपका जो नोटिस वगैरह आता है तो उसके अगेंस्ट में आप किस तरीके से आप प्रोसीड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको एक डिस्क्लेमर दे दूं कि ये जितनी भी चीज़ें आप पोर्टल पे यहाँ पे करेंगे, ये इसके लिए या तो आपको कोर कॉम्पिटेंसी होनी चाहिए आपके अंदर, या फिर आपको बहुत नॉलेज अच्छी हो, या फिर आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप किसी प्रोफेशनल की इसमें हेल्प ज़रूर ले लें, क्योंकि अगर आप यहाँ पे कुछ गलत सबमिशन देते हैं या फिर किसी भी तरीके का आप रॉन्ग इन्फॉर्मेशन सबमिट कर देते हैं, इवन आप अननेसेसरी एडिशनल इंफॉर्मेशन देते हैं, तो उस केस में आप ही का केस यहाँ पे और कॉम्प्लेक्स बन सकता है और आपकी सबमिट की गई इंफॉर्मेशन के बेसिस पे ये चीज़ें आप ही के अगेंस्ट में यूज़ की जा सकती हैं। तो कभी भी अगर आपका कोई नोटिस आ रखा है तो आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप किसी ना किसी प्रोफेशनल की हेल्प लीजिए और वहाँ पे आपके जो भी रिप्लाई का सबमिशन है या Return सबमिशन है वो सब कुछ आप किसी प्रोफेशनल की हेल्प के लिए, हेल्प के थ्रू ही आप इसमें आगे बढ़ें, अदरवाइज इसमें आपका केस और कॉम्प्लेक्स बन सकता है। ये वीडियो में बनाने का मेरा पर्पस ये है कि आपको एक बेसिक आइडिया मिल सके कि इस तरीके के नोटिस क्यों आते हैं, उसके आने के बाद आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना होता है, ताकि आप एक इसका बेसिक प्रोसेस समझ सकें। और लेकिन यहाँ पे कोई भी अगर Return filing या कोई भी स्टेप आप करते हैं तो किसी ना किसी प्रोफेशनल की आप हेल्प ज़रूर लीजिए।
तो ये था guys complete process about 148A notice. ये नोटिस पिछले कई, जो महीनों में बहुत सारे लोगों को इशू किया गया है और अलग-अलग केसेस में ये चीज़ इशू करी जा रही है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कभी भी आपका कोई भी ट्रांजैक्शंस होता है, नो मैटर आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो, लेकिन आपको उसकी रिपोर्टिंग करनी होती है अगर उन ट्रांजैक्शंस की वैल्यू हाई होती है। अदरवाइज आपको भी इस तरीके का नोटिस वगैरह देखने को मिल सकता है। And I really hope guys
मैंने इसमें 148, अ, नोटिस का जितना भी एलिमेंट हो सकता था, जितने भी पॉइंट्स हो सकते थे, हमने उसमें कवर करने की कोशिश की। आई रियली होप गाइस ये वीडियो आपको काफ़ी यूज़फुल लगी होगी और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगती है तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और इसके साथ ही साथ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि मैं ऐसे ही बहुत ही यूज़फुल और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए फ्यूचर में भी ला सकूँ। चलिए गाइज, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.